नमश्यार दोस्तों मेरा नाम है बुशन सिंग गुलाटी मोटिवेशन स्पीकर और सेल्स टेनर और आज की इस वीडियो में फिर से एक बार आपका सौगत है बहुत दिल्चस्ट टॉपिक में यहां पर लेकर आया हूँ उस टॉपिक का दाम है अटिटूड अटिटूड को हम लोग कहते हैं नजरिया क्या रोल है इसका बहुत ही इंपॉर्टन रोल है दोस्त बहुत ही कमाद का रोल है नजरिये का एक किसम आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ अपसे कुछ दस्त पत्रा दिन पहले में मिद्त के पास गया था इक दोस्त के पास उसकी कमपनी बहुत बढ़ी है 400-500 जोग उसकी कमपनी में काम करते हैं वहां बरों बैठा हुआ था और चाय पीते-पीते में ने उससे बात करी कि अगर आपकी कमपणी को बहुत ज़ादा तरक्की लेनी हो और कोई एक चीज जो पूरी कमपणी में अगर बदलाव के लिए हो कोई एक चीज बदल नहीं हो तो वो क्या होगी जिससे कमपणी की तरक्की बहुत जबरदस हो जाए तो उनने का वो एक चीज होगी attitude हाला कि यह जवाब सोचने में उनने 10 मिनट लगए बर 10 मिनट बाद उनने जो जवाब दिया वो जवाब था attitude कि अगर मेरे जितने भी स्ट कि अंदर मैंने कदम रखा था सेलिंगी इंडर्स्ट्री में मैंने 21 साल की उमर में कदम रखा था और वहाँ पर एक सीनियर से मेरे मुलाकात हुए तीन ने मुझे कहा था बुल्चन अगर बहुत तरक्की चाहिए तो मेहनत तो तुम करोगे ही अपने बदलाव तो लेकर आ देता था कि तुम्हें अपने attitude के ओपर काम करने की अभी बहुत जरूरत है जितना जादा attitude तुम्हारा strong होगा उतरी जल्दी तुम successful हो जाओगे उतरी जल्दी तुम आगे की तरफ भागवे आगे की तरफ दोड़ोगे तो उन्हेंने मुझे बुक पढ़ाई उन्हें कहा और वो अपनी sales को बढ़ाने के लिए समय समय पर क्या करते कि वो एक गुबारा हवा में उड़ा देते हुए गुबारे को देखकर मेले में चितने भी बच्चे मौजूद थे वो अपने माता पिता से request करते कि हमें भी गुबारा खरीदना है हमें भी गुबारा खरीदना ह तो वो गुबारे वाला जग्यासर को समझ गया और उसने कहा कि ये बेटा कंफ्यूज हो रहा है ये बच्चा सोचा है कि गुबारे का रंग डिसाइड करेगा कि गुबारा उपर उड़ेगा ये नहीं उड़ेगा तो वो जवाब देता है कि बेटे इस गुबारे के कदर वे मत जाओ कौन से कंदर का बलून है कौन से किर्ट का गुकारा इससे कोई फरक नहीं पड़ता उस गुबारे के अंदर तो गुबारे के अंदर गैस कोंची भरी गई है व्ये डिकषेट bols कितना उच्चा जाएगा कितना उच्चा नहीं जाएगा और दोस यही होता है हम इंसानों के साथ भी हम इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, चार्टेड एकाउंटेंट हैं हम किसी भी प्रोफेशन से हैं professional decide नहीं करता कि हम लोग कितना उपर जाते हैं कितना नहीं जाते यह हमारे अंदर का attitude decide करता है क्योंकि एक समय के बाद आप ही के जैसे होनहार लोग जब 20 हो जाते हैं आप ही के जैसे होनहार लोग जब 500 हो जाते हैं वहाँ पर आपका attitude आपको एक winning edge वहाँ पर रलाके देता है तब ही हम बात success की करते हैं दोस्त success क्या है? success किसी की भी जीवन में accident से नहीं आती और कई हिताबों को पढ़ने के बाद यह नतीजा निकल कर आता है कि success आपके attitude का ही एक result है और attitude क्या है दोस्त? attitude हमारी खुद की choice है positive attitude रखना है यह negative attitude रखना है यह हमारे हाथ में यह हमारी choice है इसी लिए आप किसी भी successful आदमी की book पड़े है उन्होंने जरूर mention कर रखा है वापबर कि success is not a matter of chance it is a matter of choice और choice क्या थी? आपका attitude तो जो हमारा attitude है वैसी ही हमारी success दोस्तों हमें मिलती है आपर टीक उसी प्रकार से attitude का वो ही रोल है जैसा रोल आपने देखा होगा बड़ी-बड़ी इमारतों में होता है जितनी बड़ी इमारत होती है आप किसी भी गगंचुम भी इमारत को देख लीजे आप किसी भी बड़ी इमारत को अगर आप notice करेंगे तो 60% उसका हिसा धर्दी के नीचे होता है याई एकर वो इमारत जो है बिल्डिंग जमीन से जतनी उपर है 60% वो जमीन से उतना नीचे है चाहे वो दुबई की सबसे बड़ी बिल्डिंग बुर्च खलीफा हो या वो दुनिया की कोई भी बिल्डिंग हो तो जो 60% है उसे हम लोग हिंदी में कहते हैं नीः और इंग्लिश में हम लोग कहते हैं foundation और हमारे इंसानों के अंदर भी attitude को foundation ही बोला गया है सबको महिनत नजर आती है सबको हुदर नजर आता है, सबको टैनिग नजर आता है बड़ जो अंदर है-जो internal है वो है हमारा नजरिया तो हमारा नजरिया कैसा है हमें अपने आपको लेकर, situation को लेकर हमारे profession को लेकर, society को लेकर, समाज को लेकर ये एक success के लिए हमारी winning edge बनता है एक बहुत अच्छा fact मेरे बढ़ा था आपके साथ कहाँ पर share करना चाहता हूं कि एक school से या college से आप देखें बच्चे की injury कब होती है बच्चा 13 साल का होता है जब वो play way में जाना शुरू करता है उसकी total number होती है 20 साल 20 साल से लेकर 20 साल दे को बढ़ाई करता है या हमने 20 साल वो studies में लगाता है और 20 साल के बार 1000 लाखों लोग उसी इसमें शामिल है तो कौन बच्चा आगे बढ़ पाएगा कौन आगे नहीं बढ़ पाएगा इसमें बहुत बड़ा योगदान उसके नजरिये का भी है इसलिए जो fact मेरे हाथ लगा वो मैं आपके साथ share करता हूँ कि 15% role है सिरफ 15% role है वो सारी education का जो हमने 20-20 साल में ली होती है और 85% role होता है कि हमने वो education को इस्तमाल कैसे कर रहा है यानि 15% को कैसे use कर रहा है वो 85% है बड़ जो fact and figure है वो सिरफ 15% है तो दोस्त आटिट्यूट का बहुत बड़ा role है आप देखिए ना हम में से कितने लोगों की life में problems होती है और जबकि मैं हमने क्या पढ़ रखा है कि problem कभी problem नहीं होती समस्या कभी समस्या नहीं होती समस्या को देखने का नजरिया जो होता है वो सबसे बड़ी समस्या है problem को देखने का जो attitude है वो सबसे बड़ी problem है और हमारा attitude हमारे लिए कभी कोई बहुत सारी problem लाकर खड़ी कर देता है आपने ही कुटेशन सुनी होगी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ यापर यानि कि कभी ये ना मांगे कि आपके लिए situation आसान होती आप ये मांगे कि मैं और अच्छा आत्मी होता है situation को handle कर पाता यानि कि आप कम समस्याओं के बारे में ना मांगे आप अगर मांगना ही चाहते हैं तो ये मांगे कि मेरे पास समधान बहुत सारे हूँ मेरे पास solutions बहुत सारे हूँ और मैं भी यही मांगता हूँ के उपर वाले से कि मेरा नजरिया मेरे बच्चों का नजरिया और मेरे परिवार का नजरिया जो है वो नजरिया हमेशा positive बना रहे, super strong बना रहे, मैं जानतों नजरिया अच्छा होगा, तो सब कुछ हम अपने जीवन के अंदर achieve कर सकते हैं और एक छोड़ी सी स्टोरी आपके साथ शेर करके इस वीडियो को हम लोग खतम करते हैं, क्या होती है स्टोरी, एक गली महले में दो भाई अपने घर के बार जशन बना रहे होते हैं, एक बड़े भाई ने छोटे भाई को एक Mercedes नाम की गाड़ी गिफ्ट की होती है, यही नज सारा सामने वाले घर में दो भाई देख रहे होते हैं, अब देखिए एक ही situation को देखने वाले दोनों भाई, वहाँ पर मौझूद हैं, बस एक का attitude positive है और एक attitude negative है, जिसका negative attitude होता है, उस situation को देखकर वो क्या बोलता है, काश मेरा भी कोई ऐसा बड़ा भाई होता, जो Mercedes gift मिल जाए, और एक कार है, काश में Mercedes gift कर पाऊं, यही है फरण नजरीय का, तो दोस्त, नजरीया बदलो, सब कुछ बदल जाता है, वो शेर आपने जरूर सुना होगा, नजर बदलो, नजारे बदल जाते हैं, सोच बदलो, सितारे बदल जाते हैं, कश्ती बदलने की ज़ यह 5-7 मिनिट में खतम हो नहीं सकता, फिर भी मेरा मानना है, कि जिस वट से हम चाहें, जब जाए तब सवेरा है, जब से हम चाहें, positive attitude लाना, तब से हम अपनी like के दला सकते हैं, आपका धेर सारा धन्यवाद, ऐसे ही आप मेरी वीडियोस को देखते रहें, शेर जरूर करे आपके दोस्तों के साथ, subscribe करें इस चैनल को, like करें, comment करें, और ज़रूर बताएं यह वीडियो साब को कैसी लगी, आपका बहुत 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 धन्यवाद, thank you so much